एक पत्नी ने अपने पति को कहा कि हमको अपने जन्मदिन पर दुबई घूमने जाना है और पति ने कहा कि हम दुबई लेकर नहीं जाएंगे। तब उस पत्नी ने अपने पति के साथ जो किया वो जब आप सुनेंगे तो आपकी भी जमीन एकदम से खिसक जाएगी, आप हिल जाएंगे और आप सोचेंगे कि बाप रे बाप, जन्मदिन के दिन अगर दुबई कोई पति लेकर ना जाए तो पत्नी ऐसा कदम उठाएगी, तो भगवान हमको ऐसी पत्नी मत देना। पूरी कहानी महाराष्ट्र की है। महाराष्ट्र का पुणे का इलाका और पुणे के इलाके में पति पत्नी रहते थे एकदम पौश इलाके में। जो पति था वो पेशे से बिल्डर था और उसने छह साल पहले एक लड़की से लव मैरिज शादी की थी। पति का नाम है स्वर्गीय निखिल खन्ना। नाम के आगे स्वर्गीय लग गया और जब पूरी बात हम आपको बताएंगे तब आप भी थर्रा जाएंगे। पत्नी का नाम है रेणुका। स्वर्गीय निखिल खन्ना छह साल पहले शादी करते हैं रेणुका से और ये शादी लव मैरिज थी, यानी कि दोनों प्रेम प्रसंग में थे और अंततः दोनों शादी के बंधन में बंध गए। छह साल पहले शादी हुई और इस बरस हुआ ये कि पत्नी रेणुका ने पति को कहा कि हमको जन्मदिन पर दुबई जाना है। पति महोदय के पास कोई काम रहा होगा या फिर उनको जाने की इच्छा नहीं होगी और पति ने सीधे मना कर दिया कि हम नहीं जाएंगे दुबई। उसके बाद रेणुका कहती है कि देखिए, हमको अपने कुछ रिश्तेदारों का जन्मदिन मनाने के लिए दिल्ली जाना है पुणे से। पति इस बात के लिए भी मना कर देता है और इसी बात पर बाता कहनी शुरू होती है। बाता कहनी धीरे धीरे हाथापाई में बदलती है। पत्नी इतना जोर से मुक्का मारती है अपने पति को कि उसका नाक फट जाता है। बहुत तेजी में खून निकल रहा था, दो तीन दांत भी टूट गया था। निखिल खन्ना बेहोश होकर अपने घर के फर्श पर गिरते हैं और उसके बाद कभी उठ ही नहीं पाते हैं। अब निखिल खन्ना की मौत हो चुकी है और पुणे पुलिस का कहना है कि जो शुरुआती जांच है उसमें तो यही मालूम चल रहा है कि पत्नी ने जो मुक्का नाक पर मारा वो गलत जगह फट गया नाक और इतना जल्दी जल्दी खून निकला कि निखिल खन्ना की जान चली गई। निखिल खन्ना का पोस्टमार्टम भी हुआ है। रिपोर्ट आने के बाद चीजें और क्लियर हो जाएंगी। शुरुआती जांच में यह भी मालूम पड़ा है कि जो मुक्का रेणुका ने अपने पति को मारा था उससे उसके पति का तीन चार दांत भी टूट गया था और खून का बहाव इतना तेज था कि उसकी जान चली गई और वो वहीं पर बेहोश होने के बाद प्राण त्याग चुका था। पत्नी का कहना यह है कि ऐसा कुछ भी उसने नहीं किया है, लेकिन जो जांच है उसमें यही बात सामने आ रही है कि जन्मदिन पर दुबई ले जाने का वादा था जो पति ने नहीं निभाया था। उसके बाद रेणुका को अपने कुछ रिश्तेदारों का जन्मदिन मनाने के लिए दिल्ली भी जाना था और पति ने इस बात के लिए भी इनकार कर दिया था और इन दोनों बातों का गुस्सा पति के नाक पर निकलता है और निखिल खन्ना को जो मुक्का पड़ता है उससे निखिल खन्ना की जान चली जाती है। तीन चार दांत टूट जाते हैं और खून इतना बह चुका था कि देखिए नाक के फूटने से कोई मरता नहीं है, लेकिन मुक्का इतना तेज लगा था और ऐसी जगह पर नाक फटी थी कि खून ज्यादा निकल गया और निखिल खन्ना की जान चली गई। फिलहाल जांच हो रही है, जांच के बाद सब कुछ सामने आएगा। जो रेणुका उनकी पत्नी है उन पर 302 लगाकर, 302 दफा लगाकर जांच को आगे बढ़ाया जा रहा है। पूछताछ उनसे हो रही है। पोस्टमार्टम का रिपोर्ट जैसे ही आएगा सब चीजें और भी क्लियर हो जाएंगी और उसके बाद ही सच मालूम पड़ेगा कि जो कहानी सामने आई है उसमें कितनी सच्चाई है। बाकी पति पत्नी का रिश्ता बड़ा अनमोल होता है, मुक्का मुक्की से बचना चाहिए। दुबई नहीं ले गया कोई तो कोई बात नहीं, आप कहीं और चले जाइए, अगले साल जा सकते हैं, लेकिन अब निखिल खन्ना रहे ही नहीं। अब रेणुका किसके साथ दुबई जाएंगी, मलेशिया जाएंगी, बैंकॉक जाएंगी, इसीलिए ये सब करने से बचना चाहिए। धन्यवाद।